नजारा इंकम टैक्स गुरंबर का है हर पार्टी के नेता यहाँ पर प्रदर्शन कर रहे हैं महागठ बंधन के जो नेता है वो खास तौर पर यहाँ जुते हैं दरसल मामला है निसीश कुमार द्वारा महागठ बंधन यहाँ आरोप लगा रहा है कि सनफ मल्ला मुकेश सानी और उपेंद्र कुश्वाहा के लिए अभद्र भाशा का प्रयोग किया गया अब इधर भी एक नजारा देख सकते हैं कि जो यातायात है वो भारी तोर पर प्रभावित हो रहा है सलक जाम हो गई है लोगों को परिशानिया उठानी पड़ रही है यह नजारा लगबग हर रोज रहता है लेकिन महागठ बंधन के विरोध का या तरीका है और इसी को ल से और फिर जानेंगे कि आखिर किन मुख्य मुद्धों को लेकर यहां विरोध कराया जाएगा सबावी सड़कों पर है सबागे नेता हमारे साथ हैं बताइए आज प्रदर्शन किस बात को लेकि प्रदर्शन नहीं यह तो अचानक यहां का जो लोकल लोग है यहां प्रद पक्ष में आपको मालूम है प्रतीपष के नेता तेजुसी प्रसाद यादव है कोई मीटिंग बुलाते हैं अब महागटबंदन का तो छरक छाप को बुलानी की बात कहा जाता है इससे अमर्यादिक सब इससे बड़ा अपमान क्या हो सकता है एक तो संबिधानिक संकट भी राजपाल महोदे उनको हम लोग कह रहे हैं कि इनके सब्द को मर्यातित करवाया जाएं कहीं से नियंतित किया जाएं और सब्सक्राइब करने जा रहे हैं यह हम लोग का परतिवाद है सभी पार्टिया आप महागटबंदन के दल एक जुट है और आपको मैं कहना चाहता 2019 में कोई चुनाव नहीं होगा जनमत संग्रा होगा कि यह देश गांधी लोहिया जैपरकास अंबेदकर के रास्ते पर चलेगा कि गोल वरकर के रास्ते पर चलेगा इसका जनमत संग्रा होगा कि लोगों को कोई असुविधा का ना उठानी पड़े वेरहाल भी आर्ज तुझे तमाम अपडेट्स के साथ बने रहे हैं धन्यवाद